पढ़ेंगे खबरों में आगे एटा से मुठभेड की खबर मिल रही है जहां एटा पुलिस ने बीती रात रिजौर थाना शेतर में मुठभेड के बाद 25,000 के इनामी बदमाश को गिरपतार किया है आपको बता दे कि चेकिंग के दरान एक बदमाश से ये मुठभेड हुई है तीन बदमाश बाइक पर सवार होकर किसी बारदात को अंजाम देने जा रहे थे इसी दरान जैतरा थाना पुलिस ने बदमाशों का पीछा किया पुलिस से घिर्टा देख, बदमाशों ने पुलिस टीम पर फाईरिंग कर दे, बदमाशों की एक गोली थाना जैत्रा में गाडी में लग गई, जहाँ दूसरी गोली बेरियर में जा लगी, इस बीच पुलिस ने भी जवाबी फाईरिंग शुरू कर दे, पुलिस की गोली स से बत्माश घायल हुआ है पुलिस और पत्माशों के बीच ये फाइरिंग हुई है जैथरा थाने का हिस्ट्री शीटर भाग निकला है एबी पी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी